नमस्कार, मैं Dr. Vipin Bansal वास्तु कंसल्टेंट। आज मैं आपको अपने यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में आए हुए मैसेजेस के जवाब देना चाहूँगा। जिन्होंने मुझे मैसेज लिखे, मैं आज उन मैसेज का रिप्लाई अपने वीडियो के माध्यम से देना चाहूँगा। सबसे पहले तो जो मैं रिप्लाई देना चाहूँगा वो मैसेज है नीलम जी का। इन्होंने लिखा है साउथ ईस्ट पर टी पॉइंट है तो क्या करना चाहिए। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपका प्लॉट, आपका घर ईस्ट फेसिंग है और ईस्ट में साउथ ईस्ट कॉर्नर की ओर टी पॉइंट आता है, तो वहाँ पर आपको मेन गेट के ऊपर ग्रीन कलर का पेंट करवाना चाहिए और गेट के नीचे एक दहलीज ज़रूर बनानी चाहिए, एक मार्बल की पट्टी ज़रूर लगानी चाहिए। मार्बल की पट्टी जब लगाएं तो वो पट्टी आपकी एक पिलर से लेकर दूसरे पिलर तक कंप्लीट फिक्स होनी चाहिए, उसमें पानी जाने का रास्ता नहीं होना चाहिए। और जो मार्बल की पट्टी आप लगाएंगे वो भी आपकी ग्रीन कलर की या लाइट ब्राउन कलर की होनी चाहिए। ऐसे ही आपका गेट साउथ ईस्ट में साउथ वॉल पर आ रहा है तो वहाँ पर आप अपने गेट के ऊपर रेड कलर या पीच कलर या बेज कलर करते हैं तो उससे आपको रिलीफ ज़रूर मिलेगा। और वहाँ पर भी आपको गेट के नीचे दहलीज लगानी है। वहाँ पर आप जब दहलीज लगाएं तो लाइट ब्राउन कलर की भी दहलीज लगा सकते हैं और बेज कलर की भी दहलीज लगा सकते हैं। नेक्स्ट मैसेज लेते हैं। स्नेहप्रीत जी ने लिखा है, sir north west facing rectangle plot में वेस्ट और ईस्ट ज़्यादा है, बार चार्ट नॉर्थ और साउथ से कौन से कलर बैलेंस करें, प्लीज़ रिप्लाई। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपका जो प्लॉट है वो प्लॉट रेक्टेंगल है और उसमें जब हम कंपास से डायरेक्शन चेक करते हैं तो उसमें कुछ एरिए बढ़ जाते हैं और कुछ एरिए कम हो जाते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई भी प्लॉट है और वो चौरस है या रेक्टेंगल है उसमें एरिया घटता है या बढ़ता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो एरिया बहुत ज़्यादा बढ़ गया या वो एरिया बहुत ज़्यादा कम हो गया। मान लीजिए मैक्सिमम प्लॉट आपको रेक्टेंगल मिलेंगे, यानी चौड़ाई तीस फीट है तो लंबाई साठ फीट मिलेगी, चौड़ाई साठ फीट है तो लंबाई एक सौ बीस फीट मिलेगी, चौड़ाई पचास फीट है तो लंबाई सौ फीट मिलेगी। तो ऐसे प्लॉट में जो आपका फ्रंट और बैक आएगा उनकी चौड़ाई ज़्यादा होगी, यानी वो एरिया ज़्यादा होगा, और लेफ्ट और राइट की जो दिशा आएगी वो दिशा आपकी कम हो जाएगी। यदि हम इस तरीके से कोई भी काम करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो जोन है वो घट जाती है और बढ़ जाती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार कोई भी प्लॉट है उस प्लॉट को नौ भागों में बराबर बराबर डिवाइड कर दें। ऐसा करने से आपका प्लॉट सही हो जाएगा। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, कोई भी व्यक्ति है यदि लंबा है उसका शरीर उसी हिसाब से है, हाथ पैर भी उसी हिसाब से लंबे हैं और शरीर भी उस हिसाब से लंबाई चौड़ाई में है, और वो नाटा है तो उसका शरीर भी उसी हिसाब से बना हुआ, हाथ पैर भी उसके शरीर के हिसाब से ही बने हुए हैं। तो इसलिए किसी भी प्लॉट का जब एरिया निकाला जाता है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई को देखते हुए ही निकाला जाता है। ऐसे में कभी भी कोई भी दिशा कम या ज़्यादा नहीं होती। कम ज़्यादा कब होती है? कोई भी कॉर्नर एक्सटेंड हो जाता है या कट जाता है, कम हो जाता है, तो उस एरिया को हम घटना या बढ़ना कहते हैं। ऐसे दिशाओं के हिसाब से किसी भी एरिया को घटाना और बढ़ाना सही नहीं होता, क्योंकि प्लॉट तो आपका रेक्टेंगल है, प्लॉट आपका बिल्कुल सही है, दिशाएं उसमें घूम जाती है तो उसके हिसाब से वो सारी चीज़ें कैलकुलेट करनी पड़ती है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर हमें बनानी चाहिए। घर बना रहे हैं तो किचन कहाँ बनानी चाहिए, टॉयलेट बाथरूम कहाँ बनाना चाहिए, मंदिर कहाँ बनाना चाहिए, कहाँ हमें अपना बेडरूम बनाना चाहिए, कहाँ पर किस दिशा में हमें स्टेयर्स बनानी चाहिए। तो इसलिए हमें ये सारी चीज़ें कैलकुलेट करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अंजू जी का। इन्होंने लिखा है, थैंक यू सर, आज तक हज़ार वास्तु का वीडियोस देखे बट डायगोनल प्लॉट का वास्तु आपने डिस्कस किया, thank you again. Anju ji का मैं धन्यवाद करता हूँ, इन्होंने जो मेरी वीडियो देखी है डायगोनल प्लॉट के बारे में, विदिशा प्लॉट के बारे में, कि जैसे एक प्लॉट के कॉर्नर में नॉर्थ आता है और दूसरे कॉर्नर में वेस्ट आता है, डायगोनल प्लॉट होता है, तो ऐसे प्लॉट को किस तरीके से बनाना चाहिए, उन्होंने मेरी यह वीडियो देखी है और उनका ये कहना है कि हज़ारों वीडियो देखी है, हज़ारों वीडियो में जो वीडियो आपने बनाई है वो वीडियो वाकई में ही बहुत अच्छी है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं सुमन जी का। इन्होंने लिखा है, sir please make a video for east and south facing cosmetic shop. Suman ji देखिए, कोशिश करेंगे कि बहुत ही जल्दी ईस्ट और साउथ फेसिंग कॉस्मेटिक शॉप के बारे में वीडियो बनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं राम विंटेज जी का। इन्होंने लिखा है, धन्यवाद सर। राम जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Jitendra Singh sir, south west corner में स्टेयर्स बना सकते हैं या नहीं? देखिए जितेंद्र जी, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप साउथ वेस्ट में स्टेयर्स बनाना चाहते हैं तो साउथ वेस्ट के स्टेयर्स को बनाते हुए बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए।
और स्टेयर्स जब बनाते हैं तो आपके प्लॉट की फेसिंग के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका प्लॉट किस दिशा का है और आपको स्टेयर्स साउथ वेस्ट में बनानी चाहिए या नहीं बनानी चाहिए, उसके ऊपर डिपेंड करता है। इसके लिए आप प्रॉपर तरीके से सलाह लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं सक्षम जी का। इन्होंने लिखा है, बेसमेंट का फ्लोर का स्लोप किस दिशा में होना चाहिए, किस साइड होना चाहिए। सक्षम जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपकी अपनी बेसमेंट है, चाहे आपने बेसमेंट अपने घर के अंदर बनाई हुई है या फैक्ट्री के अंदर बनाई हुई है या आपने ऑफिस ब्लॉक बेसमेंट में बनाया हुआ है, तो बेसमेंट का जो स्लोप है हमेशा ही साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट की ओर होना चाहिए, साउथ से नॉर्थ की ओर होना चाहिए, वेस्ट से ईस्ट की ओर होना चाहिए। यदि आप इस प्रकार से स्लोप बनाते हैं तो आपकी बेसमेंट कामयाब हो जाएगी। यदि इस तरीके से स्लोप नहीं बनता तो आपकी बेसमेंट में वर्किंग प्रॉपर तरीके से नहीं होती। ज़्यादातर देखने में आता है कि बेसमेंट या तो खाली रहती है या उसके अंदर कबाड़ भर दिया जाता है। जो व्यक्ति बेसमेंट के अंदर वर्किंग करता है उसकी वर्किंग प्रॉपर नहीं होती यदि उसका स्लोप एज पर वास्तु सही नहीं है तो। इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा, आप अपनी बेसमेंट बनाने जा रहे हैं तो आप अपनी बेसमेंट का स्लोप साउथ वेस्ट से नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर की ओर जरूर बनाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं चिराग पटेल जी का। इन्होंने लिखा है, वेस्ट फेसिंग रोड हो तो क्या पार्किंग में कोना रहेगा, चलेगा क्या नॉर्थ वेस्ट में? देखिए चिराग जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपका प्लॉट वेस्ट फेसिंग है और आप उसमें जो पार्किंग बनाना चाह रहे हैं वो नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में बनाना चाह रहे हैं और वहाँ पर उस एरिया को लेंटल से एक्सटेंड करना चाहते हैं। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप नॉर्थ वेस्ट के एरिया को एक्स्ट्रा एक्सटेंड ना करें। आपकी अपनी जितनी भी बिल्डिंग बनती है वो बिल्डिंग आपकी स्क्वायर या रेक्टेंगल होनी चाहिए, कोई भी कॉर्नर आगे या पीछे की ओर कम या ज़्यादा नहीं करना चाहिए। पूजा शर्मा जी का क्वेश्चन है, अग्निकोण में मेन गेट कोई बोलता है ठीक नहीं है। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, अग्निकोण में मेन गेट यदि आप साउथ डायरेक्शन में बनाते हैं तो वो गेट आपका हंड्रेड परसेंट ओके है। यदि अग्निकोण में आप ईस्ट डायरेक्शन की ओर यानी पूर्व दिशा की ओर अग्निकोण में मेन गेट बनाते हैं तो वो एज पर वास्तु गलत माना जाता है और उसके हमेशा ही नेगेटिव इफेक्ट देखने को मिलते हैं। आप अपना main gate south east zone में साउथ वॉल पर बना सकते हैं। सिद्धार्थ जी का मैसेज है, इन्होंने लिखा है, mirror on north wall means mirror face will be towards south, please give words on this point. Siddharth ji, मैं आपको कहना चाहूँगा, जब मिरर हम नॉर्थ वॉल पर या ईस्ट वॉल पर लगाते हैं तो मिरर ऑटोमेटिकली वो साउथ की ओर फेस करते हैं या वेस्ट की ओर फेस करते हैं। नॉर्थ वॉल पर लगाते हैं तो वो साउथ की ओर फेस करेंगे और ईस्ट वॉल पर मिरर लगाते हैं तो वो वेस्ट की ओर फेस करेगा। जब हम मिरर में देखते हैं तो हमारा फेस नॉर्थ की ओर होना चाहिए या ईस्ट की ओर होना चाहिए। कभी भी मिरर साउथ वॉल पे या वेस्ट वॉल पर नहीं लगाना चाहिए। कुछ लोग मेरे से क्वेश्चन भी करते हैं कि मिरर हम साउथ वॉल पर लगाते हैं तो वो नॉर्थ की ओर फेस करता है, मिरर नॉर्थ की ओर फेस करना चाहिए। नहीं, ये गलत है। मिरर हमेशा ही नॉर्थ वॉल पर या ईस्ट वॉल पर लगाना चाहिए। और जब हम उसके अंदर चेहरा देखते हैं, अपना चेहरा देखते हैं, तो हमारा फेस नॉर्थ की ओर होना चाहिए या ईस्ट की ओर ही होना चाहिए। इसे हमेशा ही अच्छा माना गया है। साउथ वॉल पर और वेस्ट वॉल पर जब भी मिरर लगता है तो उसके हमेशा ही नेगेटिव इफेक्ट देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट मैसेज है मोहम्मद जी का। इन्होंने लिखा है, I have shop on south facing, I want to start paint shop, shop size five feet into fifteen feet, can you please send me arrangement for me. देखिए मोहम्मद जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपकी जो शॉप है या आप जो शॉप ओपन करने जा रहे हैं वो पेंट शॉप है। पाँच फीट आपका फ्रंट है, पंद्रह फीट आपकी अपनी गहराई है और साउथ फेसिंग है। तो इसमें आप जो स्टोरेज करें, जो पेंट के रैक लगाएं वो वेस्ट वॉल पर लगाएं। ईस्ट वॉल आपकी लाइट वेट की होनी चाहिए और नॉर्थ वॉल आपकी लाइट वेट की होनी चाहिए। फ्रंट में बाहर आप साउथ वेस्ट की ओर अपने पेंट के डब्बे या और कोई सामान रखेंगे तो उससे भी आपको लाभ जरूर मिलेगा। आपका फेस काउंटर पर बैठते हुए ईस्ट की ओर होना चाहिए। यदि आप ऐसा नहीं कर सकते तो काउंटर आप स्ट्रेट लगाएं, आप साउथ की ओर फेस कर सकते हैं। कोशिश करें जब भी आप अपनी चेयर पर बैठे तो आपका फेस ईस्ट की ओर होना चाहिए। जब कस्टमर आता है तो आपका फेस साउथ की ओर हो सकता है, क्योंकि आपकी जो शॉप है उसकी जो फ्रंट है वो पाँच फीट की है। पाँच फीट में आप काउंटर लगाएंगे तो उसमें सीटिंग तो कोई ख़ास बनती नहीं है। तो ऐसे में आप अपना फ्रंट में काउंटर लगाएं, साउथ की ओर फेस करके आप अपने कस्टमर से डील कर सकते हैं। लेकिन जब आपके पास कस्टमर नहीं है तो आपका फेस ईस्ट की ओर होना चाहिए, यानी जब आप बैठे तो आपका जो काउंटर है वो राइट हैंड पर आ जाए और आपका फेस ईस्ट की ओर हो जाए। इस बात का आपने ध्यान रखना है। और इसी के साथ जो आपका अपना शटर है, शटर के ऊपर रेड कलर का पेंट जरूर कराएं। आपने फुटमैट रखना है तो फुटमैट भी आपका रेड कलर का होना चाहिए। अगला मैसेज है सिद्धार्थ जी का। इन्होंने लिखा है गुड सर। इन्होंने मेरी वीडियो देखी है, खिड़कियां और दरवाजे कैसे आपके घर के माहौल को सुखद बना देते हैं। थैंक यू सिद्धार्थ जी, आप जैसे लोग हमेशा ही मेरी हिम्मत बढ़ाते हैं और मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो ज़रूर बनाऊं। सिद्धार्थ जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जितने भी व्यक्ति मेरे चैनल को देखते हैं, मेरी वीडियो को देखते हैं और मैसेज लिखते हैं, कमेंट्स लिखते हैं, मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आप भी अपनी किसी साइट के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मैसेज लिख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि वीडियो के माध्यम से आपके क्वेश्चंस का आंसर ज़रूर दूँ। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं और आपको कहीं से कहीं तक कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि बंसल जी द्वारा दी गई जानकारी सही है तो आप अपने यहाँ पर छोटे छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।